न संघर्ष न तकलीफ तो क्या मज़ा है जीने में। बड़े बड़े तूफान थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में। So good morning dear students, आज है 26 अगस्त, स्टार्ट करते हैं आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs. तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है, डेली मॉर्निंग में Special Current Affairs को लेकर आता हूं, जो कि आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं Current Affairs. तो मैं आपको डेली कहता हूं मॉर्निंग में 10 मिनट का टाइम Online Study Point का ज़रूर से ज़रूर दिया करें दोस्तों। इस 10 मिनट में आपके लगभग मैं 50 से 60 क्वेश्चन कवर करता हूं दोस्तों, जिसमें Current Affairs plus static GK भी इंक्लूड रहता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, वीडियो में लास्ट तक बने रहें। इसी तरह की रेगुलर वीडियोज़ के लिए फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन जो बेल है घंटी उसको ऑन कर लें, क्योंकि काफ़ी लोग कमेंट करते हैं सर मॉर्निंग में नोटिफिकेशन नहीं मिलता। तो दोस्तों आप एक बार चेक कर लीजिए, जो सब्सक्राइब बटन है उसको क्लिक करके साथ में जो नोटिफिकेशन बेल घंटी है उसको आपने प्रेस कर रखा है या नहीं, ठीक है, तभी आपको मॉर्निंग में कोई वीडियो मिस नहीं होगा। दोस्तों आपको पता है एक लाइक हमें काफ़ी मोटिवेट करता है, तो आपको फटाफट इस वीडियो को लाइक कर देना है, इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें सभी मित्रों के साथ। जो भी फ्रेंड्स तैयारी करें तो फटाफट वीडियो लाइक शेयर जल्दी से कर दो दोस्तों, क्योंकि आपके लिए काफ़ी मेहनत करते हैं, तो आप भी इतना सपोर्ट कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं बेहद इंपॉर्टेंट सेशन। पहला क्वेश्चन देखिए हमारा क्या है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और सभी इंडियंस के लिए काफ़ी गर्व की बात है। देखिए पहला क्वेश्चन है, विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय कौन बन गई हैं? देखिए दोस्तों world champion world badminton championship में गोल्ड मेडल जीतने वाली जो पहली इंडियन भारतीय बन गई वो बन गई पीवी सिंधु जी, ठीक है, पीवी सिंधु। तो देखिए दोस्तों इन्होंने फाइनल में किसको हराया है? जापान की नौ नोजोमी ओकुहारा को। नोजोमी ओकुहारा को इन्होंने हराया जो कि जापान की हैं। और वर्ल्ड रैंकिंग में पीवी सिंधु की बात करें तो पाँचवें नंबर पर है, फिफ्थ नंबर पर है और फोर्थ नंबर पर है जापान की नोजोमी ओकुहारा। ओके, और इसके अलावा दोस्तों आपको मैं बता दूं कि पीवी सिंधु जो है ओलंपिक में रजत पदक भी जीती हैं, ठीक है, रजत पदक विजेता हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट अच्छा क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि जो विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप काफ़ी चर्चित है चूँकि, तो कहाँ पे आयोजित किया गया, कहाँ पे खेला गया ये? स्विट्जरलैंड के बासेल में, स्विट्जरलैंड के बासेल में खेला गया ये, आयोजित की गई विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप, जिसमें पीवी सिंधु ने गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय बन गई है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर याद रखेंगे ये। अब दोस्तों यहाँ पे बता दें आपको बी डब्ल्यू एफ, ठीक है, बी डब्ल्यू एफ ये क्या होता है? तो बी डब्ल्यू एफ चूंकि ये प्रतियोगिता जीती हैं पीवी सिंधु, तो बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन, इसका फुल फॉर्म क्या होता है बी डब्ल्यू एफ का? बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन। इसकी स्थापना कब हुई थी? देखिए इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों 1934 में। कब हुई थी? 1934 में। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है बी डब्ल्यू एफ का? तो वो है कुआलालंपुर मलेशिया में। कुआलालंपुर मलेशिया में बी डब्ल्यू एफ के वर्तमान में प्रेसिडेंट कौन है? Paul Eric Paul Eric Larsen, Paul Eric Larsen है।
देखिए पीवी सिंधु से रिलेटेड चूंकि काफ़ी चर्चित है, पीवी सिंधु से रिलेटेड आपके एग्जाम में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाएगा क्या पूछा जाएगा, Current affairs का काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अभी फोर्ब्स द्वारा तो दोस्तों क्या एक लिस्ट जारी की गई थी जिसमें सबसे अधिक भुगतान कमाई करने वाली महिला एथलीट की सूची जारी की गई थी। इसमें से इंडियन, एकमात्र इंडियन है, ये एकमात्र इंडियन शामिल है पीवी सिंधु। की रैंक क्या है? तेरह तेरहवें स्थान पर है, ठीक है। एकमात्र भारतीय एथलीट है, ठीक है, एकमात्र भारतीय महिला एथलीट पीवी सिंधु है। तो ये याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो फोर्ब्स द्वारा जारी जो सर्वाधिक भुगतान प्राप्त करने वाली महिला एथलीट में एकमात्र इंडियन पीवी सिंधु हैं। तो ये सारे फैक्ट आपको यहाँ से याद रखने हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण एग्जाम में आपके पूछे आ सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले वीडियो लाइक कर दें। आज का टारगेट लाइक से बीस हज़ार का, तो फटाफट दोस्तों वीडियो लाइक जरूर करें, शेयर करें सभी दोस्तों के साथ। अगला क्वेश्चन देखिए, बहरीन जाने वाले भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन बने हैं? देखिए दोस्तों, बहरीन जाने वाले भारत के पहले प्राइम मिनिस्टर बन गए अपने नरेंद्र मोदी जी, ठीक है। तो पाँच दिवसीय यात्रा आपको पता है दोस्तों, बहरीन पहुंचे मोदी जी। और यहाँ पे दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा, देखिए यहाँ पे बहरीन में मोदी जी को the King Hamad Order of the Renaissance, कौन सा अवार्ड मिला है? The King Hamad Order of Renaissance से सम्मानित किया गया, इस सम्मान से सम्मानित किया गया है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, बहरीन जाने वाले भारत के पहले प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी बन गए हैं। देखिए बहरीन के बारे में आपको यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दूँ। बहरीन की देखिए कैपिटल क्या है, तो बहरीन की जो कैपिटल है वो है क्या? मनामा, ठीक है, मनामा यहाँ की कैपिटल है। बहरीन की करेंसी की बात करें तो करेंसी क्या है बहरीन की, तो वो है बहरीनी दिनार। देखिए एक स्टैटिक जीके का बार बार क्वेश्चन पूछा गया है, मोतियों का द्वीप किसे मोतियों को द्वीप कहा जाता है? तो किसको कहा जाता है? बहरीन को। मोतियों को द्वीप किसको कहा जाता है? बहरीन को, ठीक है। और देखिए दोस्तों बहरीन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट जो मैं आपको और फैक्ट बता दूं, जो मोदी जी की यात्रा से रिलेटेड, तो मोदी जी को आपको पता है संयुक्त अरब अमीरात ने भी वहाँ का सर्वोच्च सम्मान दिया है, ठीक है, सर्वोच्च सम्मान संयुक्त अरब अमीरात ने भी दिया है। और बहरीन ने दोस्तों 250 भारतीयों की सज़ा जो है माफ़ कर दी है। तो देखिए दोस्तों पैंतालीसवां जी सेवन शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जा रहा है? फ्रांस के बियारिट्ज में, काफ़ी चर्चित है, यहीं पे पार्टिसिपेट करने के लिए मोदी जी गए हैं, ठीक है। तो पैंतालीसवां जो शिखर सम्मेलन दोस्तों चौबीस से छब्बीस अगस्त तक फ्रांस के बियारिट्ज में आयोजित किया जा रहा है। और मोदी जी उसमें चल रहा है शिखर सम्मेलन, इसमें भाग लेने के लिए वहाँ पे पर्यावरण, जलवायु परिवर्तन और डिजिटल परिवर्तन और वैश्विक मुद्दों पर जो है पार्टिसिपेट करेंगे और यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। देखिए दोस्तों जी सेवन क्या है, ये ग्रुप ऑफ सेवन, इसका फुल फॉर्म जी सेवन एक अंतर्राष्ट्रीय अंतर सरकारी आर्थिक संगठन है, जिसमें क्या देखिए दुनिया के सात सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था इसमें शामिल है, ठीक है, अर्थव्यवस्था कंट्रीज शामिल है। इसमें जी सेवन में कौन कौन सी कंट्रीज है आपको याद रखना है, पूरे नाम याद रखना है पूरे जी सेवन कंट्रीज का। देखिए यूके है, ठीक है, UK, France, Germany, Italy, Japan और यूएस अमेरिका शामिल है, सात कंट्रीज टोटल हैं। देखिए इंडिया शामिल नहीं, फिर भी इसको स्पेशल इन्वाइट किया गया फ्रांस द्वारा। फ्रांस के वर्तमान में प्रेसिडेंट कौन है? इमैनुअल मैक्रोन है। फ्रांस के वर्तमान प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन। तो हाल ही में पैंतालीसवां जी सेवन शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? फ्रांस के बियारिट्ज में। अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में सूडान का नया प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किया गया है? सूडान का नया प्रधानमंत्री किसको नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा अब्दुल्ला हमडोक को, ठीक है, अब्दुल्ला हमडोक। देखिए सूडान में दोस्तों अब्दुल्ला हमडोक को नया प्रधानमंत्री को नियुक्त किया गया है और इस देश में तीन वर्ष तक नागरिक शासन में परिवर्तन आया है, ठीक है। तो ये हाल ही में सूडान का नया प्राइम मिनिस्टर अब्दुल्ला हमडोक को नियुक्त किया गया। देखिए दोस्तों यहाँ पे बात करेगा सूडान की, सूडान की देखिए कैपिटल क्या है? सूडान की कैपिटल है खार्तूम, ठीक है, खार्तूम। ये अफ्रीका और अरब जगत का सबसे बड़ा देश है, ठीक है। तो ये उत्तरी पूर्व अफ्रीका में स्थित है, ठीक है, नॉर्थ पूर्व अफ्रीका में स्थित है कंट्री है। तो सूडान का नया प्रधानमंत्री किसको नियुक्त किया गया? अब्दुल्ला हमडोक को। देखिए दोस्तों अभी हाल ही में अलेजांद्रो गियामेताई ये कहाँ के नए वो बने हैं, प्रेसिडेंट बने हैं, ग्वाटेमाला के बने हैं, ठीक है। प्रीति पटेल ये ब्रिटेन में भारतीय मूल की पहली गृह मंत्री बनी है, भारतीय मूल की पहली गृह मंत्री प्रीति पटेल। और बोरिस जॉनसन जो है ब्रिटेन के नए प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं, ठीक है, बोरिस जॉनसन। तो ये आपको चारों जो है याद रखने हैं, सूडान का new prime minister Abdullah Hamdok को। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक दशक में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में बीस हज़ार रन पूरे करने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज बन गए हैं? एक दशक में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में बीस हज़ार रन पूरे करने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज बन गए अपने विराट कोहली, ठीक है, बीस हज़ार रन पूरे करने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज बन गए। और कोहली ने दोस्तों तीनों फॉर्मेट में मिलाकर टोटल बीस हज़ार पाँच सौ दो रन बनाए, जिसमें से बीस हज़ार अठारह रन उन्होंने वर्तमान दशक में बनाए हैं, ठीक है। तो विराट कोहली बन गए हैं। विराट कोहली को CEAT international cricket international cricketer of the year भी दिया गया है दो हज़ार उन्नीस का, ठीक है। CEAT international cricketer of the year Virat Kohli को दिया गया है। अमेरिकन टूरिस्टर के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? विराट कोहली है। इसके अलावा ऊबर के भी ब्रांड एम्बेसडर कौन है? विराट कोहली है, ठीक है। तो ये भी आपको फैक्ट यहाँ से याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन है, किसे तमिलनाडु सरकार द्वारा डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तमिलनाडु गवर्नमेंट द्वारा दोस्तों ये डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम पुरस्कार सम्मानित किया गया है के शिवान को। के शिवान कौन है? ये इसरो के वर्तमान में चेयरमैन है, ठीक है। तो तमिलनाडु गवर्नमेंट ने दोस्तों विज्ञान और प्रौद्योगिकी को बढ़ावा देने के लिए उत्कृष्ट योगदान के लिए इसरो यानी कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान के चेयरमैन के शिवान को एपीजे अब्दुल कलाम पुरस्कार से नवाजा गया है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों आपको बता दें हाल ही में चंद्रयान टू मिशन का सफल प्रक्षेपण का जो नेतृत्व करने वाले शिवान को अभी ये पुरस्कार हासिल हुआ है, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट देखिए तमिलनाडु के बारे में थोड़ा सा बता दें दोस्तों, तमिलनाडु गवर्नमेंट द्वारा दिया गया है। तमिलनाडु कैपिटल क्या है? तमिलनाडु कैपिटल है चेन्नई। तमिलनाडु का प्राचीन नाम क्या था? मद्रास था। तमिलनाडु के वर्तमान में गवर्नर कौन है? बनवारी लाल पुरोहित है। चीफ मिनिस्टर कौन है? के पलानीस्वामी है। और डिप्टी CM कौन है? ओ पन्नीरसेल्वम है। देखिए दोस्तों तमिलनाडु में कुछ इंपॉर्टेंट जो स्टडी जी के क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, वो आपको पता होना चाहिए। प्राथमिक विद्यालय में दोपहर भोजन स्कीम आरंभ करने वाला जो पहला राज्य कौन सा था? वो था तमिलनाडु, ठीक है। प्राथमिक विद्यालय में दोपहर भोजन स्कीम आरंभ करने वाला पहला राज्य था तमिलनाडु, ओके। और देखिए दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे लंबा समुद्र तट किसका है? मरीना बीच है। भारत का सबसे लंबा समुद्र तट मरीना बीच चेन्नई में स्थित है।
केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान संस्थान चेन्नई में स्थित। तमिलनाडु का लोक नृत्य क्या है? भरतनाट्यम है। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया भरतनाट्यम। यामिनी कृष्णमूर्ति का संबंध किससे? भरतनाट्यम से। ये भी क्वेश्चन याद रखेंगे, यामिनी कृष्णमूर्ति। ठीक है, तमिलनाडु से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, रोजर्स कप 2019 में पुरुषों की एकल स्पर्धा का विजेता कौन है? यानी men's single, Rogers men's single विजेता कौन है? कल का खिताब जीत लिया राफेल नडाल ने। तो ये भी आपको यहाँ से याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। किस फिल्म ने छियासठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार दो हज़ार उन्नीस में सर्वश्रेष्ठ फिल्म पुरस्कार जीता? देखिए रिवीजन के लिए लाया हूँ क्वेश्चन है जो आपको बिल्कुल भी रिवाइज हो जाए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट एग्जाम में पूछा जाएगा ये। तो छियासठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में दोस्तों सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किस फिल्म ने जीत लिया है? जीत लिया है अंधाधुन ने। ठीक है, आप सबको पता है अंधाधुन ने जीता है। यहाँ से मैं दोस्तों आपको बता दूँ सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म अंधाधुन, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता यानी बेस्ट एक्टर किसको मिला? तो संयुक्त रूप से इस बार मिला आयुष्मान खुराना को अंधाधुन के लिए और विक्की कौशल को मिला है उरी के लिए। ठीक है, आयुष्मान खुराना और विक्की कौशल को संयुक्त रूप से मिला है। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसको मिला है दोस्तों? तो ये मिला है नेशनल फिल्म अवार्ड दो हज़ार उन्नीस में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड कीर्ति सुरेश को मिला है। और सर्वश्रेष्ठ डायरेक्टर यानी कि बेस्ट डायरेक्टर सर्वश्रेष्ठ निर्देशक मिला है आदित्य धर को उरी के लिए, आदित्य धर को। और सर्वश्रेष्ठ संगीत निर्देशक किसको मिला है? तो ये मिला है संजय लीला भंसाली को। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बेस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट का अवार्ड किसको मिला है? उत्तराखंड को। बेस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट का अवार्ड उत्तराखंड को। इसके अलावा best short film feature film का अवार्ड किसको मिला है? बेस्ट शॉर्ट फीचर फिल्म मिला है खरबस को। ठीक है, best film on social issue ये पैडमैन को मिला है। तो इतने आपको पॉइंट नेशनल फिल्म अवार्ड से याद रखने हैं। आई होप आप सबको याद ही होगा और आज रिवाइज भी हो गया होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय क्रिकेटर ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सर्वाधिक छक्के लगाने का क्रिस गेल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है? तो हिटमैन अपने शर्मा जी, रोहित शर्मा। ठीक है, तो भारतीय सलामी बल्लेबाज जो है रोहित शर्मा ने दोस्तों T twenty twenty international cricket में सर्वाधिक छक्के लगाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं। ठीक है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कौन बन गए? रोहित शर्मा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किसने पोलैंड ओपन कुश्ती टूर्नामेंट में गोल्ड मेडल जीत लिया है? तो देखिए दोस्तों, पोलैंड ओपन कुश्ती टूर्नामेंट में गोल्ड मेडल किसने जीता है? विनेश फोगट। ठीक है, इन्होंने दोस्तों 53 किलोग्राम में गोल्ड मेडल जीता है और इस भार वर्ग में उनका ये तीसरा स्वर्ण पदक है, विनेश फोगट। अब देख लेते हैं लास्ट वीडियो का आंसर, हाल ही में कौन भारत के नए कैबिनेट सचिव बने हैं? कैबिनेट सचिव भारत के जो नए बने दोस्तों वो बने Rajiv Gauba, cabinet secretary. Very important question. आज का सवाल जिसका आंसर आपको फटाफट कमेंट बॉक्स में बताना, हाल ही में किस देश ने दुनिया का पहला तैरता हुआ परमाणु रिएक्टर लॉन्च किया है? ठीक है, फटाफट कमेंट बॉक्स में सारे डिटेल के साथ आंसर जरूर लिखेंगे। काफ़ी कम लोग कमेंट करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करें, सभी कमेंट रीड करता हूँ। वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको ऐसी मॉर्निंग वीडियोज़ मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक के लिए आप स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।